दोस्तों कैसे हैं आप लोग, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Pandey ji technical में। कल दोस्तों मैंने एक वीडियोस अपलोड की थी चैनल पे कि प्राइवेट जॉब अगर आप करना चाहते हैं तो उसके लिए polytechnic की best branch कौन सी है। तो ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये कमेंट आया कि सर हमें प्राइवेट जॉब की तरफ इंटरेस्ट नहीं है, तो आप एक बार बता दीजिए कि अगर हम गवर्नमेंट जॉब में एंटर करना चाहते हैं तो ऐसे में हमें polytechnic की ऐसी कौन सी ब्रांचेस को सिलेक्ट करना चाहिए, डिप्लोमा के ऐसे कौन से कोर्सेज को करना चाहिए जिस कोर्स को करके और हम आसानी के साथ टेक्निकल सेक्टर में आ सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब के सेक्टर में आ सकते हैं। तो आज हम दोस्तों आपको बताने वाले हैं ऐसे टॉप ट्रेड जिन ट्रेड की वैकेंसी अक्सर आपकी आती रहती है और अगर आप गवर्नमेंट सेक्टर में इंटरेस्टेड हैं तो आपको इन ट्रेड को ज़रूर लेना चाहिए और अपने डिप्लोमा में काउंसलिंग कराते समय कुछ गलतियां नहीं करनी चाहिए। सबसे पहली बात दोस्तों, अगर हम गवर्नमेंट जॉब के सेक्टर के अकॉर्डिंग बात करें तो सबसे पहला जो आपका ब्रांच निकल के आता है वो निकल के आता है आपका सिविल इंजीनियरिंग। ठीक है, सबसे पहले जो ब्रांच दोस्तों निकल के आता है आपका वो निकल के आता है सिविल इंजीनियरिंग। सिविल इंजीनियरिंग से अगर आपने डिप्लोमा कर लिया तो इसका मतलब है कि आप ऐसा होगा कि हर साल मतलब पेपर दे सकते हैं, क्योंकि तमाम ऐसे डिपार्टमेंट है जहां पे आपकी वैकेंसी निकलती है। जैसे कि सबसे पहले तो आपका एसएससी जेई आ जाएगा, उसके बाद आप लोगों का एसएससी जेई के अलावा कभी कभी यूपीपीसीएल में भी आपकी वैकेंसी आती है, रेलवे में भी आपकी आती है, इसके अलावा पीडब्ल्यूडी में भी आपकी वैकेंसी आती है। मतलब इस तरीके से इरिगेशन डिपार्टमेंट हो गया, यूपीएसएससी हर साल कराती है। तो ऐसे बहुत सारे अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेंगे अगर आप सिविल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तो, क्योंकि ऐसा देखा जाता है कि सिविल से पढ़ने वाले जो मैक्सिमम स्टूडेंट होते हैं वो गवर्नमेंट जॉब के सेक्टर की तरफ चले जाते हैं, गवर्नमेंट जॉब के प्रिपरेशन की तरफ चले जाते हैं, क्योंकि ये गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड बिल्कुल टॉप ब्रांचेस है जहां पे वैकेंसी अक्सर आपकी आती रहती है। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों टॉप ट्रेड के बारे में बात करें तो ये आपका बात करेंगे हम इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के बारे में। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, जो ब्रांच मैं बता रहा हूं बिल्कुल आपको उसी ब्रांच को सिलेक्ट करना है गवर्नमेंट जॉब वाले जो इंटरेस्टेड स्टूडेंट है, क्योंकि नाम में कभी कभी कंफ्यूज हो जाते हैं और इलेक्ट्रिकल के जगह पे कई लोग इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल को दोनों को एक ही समझ लेते हैं, बट बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। एंड इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स को भी कुछ लोग इलेक्ट्रिकल समझ के डिप्लोमा करने लगते हैं, तो भी आपका ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग दोस्तों एक आपका अलग ब्रांच है और इस ब्रांचेस से अगर आप तैयारी करते हैं तो एसएससी जेई, इसके अलावा अगर आप किसी भी स्टेट के पावर प्लांट में अगर कोई वैकेंसी आती है तो आप आवेदन कर सकते हैं। और आपको मालूम है कि हर स्टेट का आपका इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड अलग अलग बना हुआ है। ठीक है, जैसे कि अगर दोस्तों हम बात करें आप लोगों के यूपी की, तो यूपी में आप लोगों का बना हुआ है दोस्तों यूपीपीसीएल, तो इसमें तो हर साल आपकी वैकेंसी आती है। एसएससी में भी हर साल आती है आपकी। रेलवे में आपका बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी रहता है। तो आप इस तरीके से देख सकते हैं कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के लिए भी काफ़ी अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी निकल के आती है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप आराम से तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि तैयारी करने के बाद आपको इतना इंतजार नहीं करना पड़ेगा कि सर वैकेंसी कब आएगी और हम पेपर कब देंगे, because ये सारे आपके टॉप के ब्रांचेज हैं और टॉप के ब्रांचेज में कभी वैकेंसी की दिक्कत नहीं होती है। ठीक है, तीसरा दोस्तों आप लोगों का निकल के आता है मैकेनिकल इंजीनियरिंग। ठीक है, मैकेनिकल में अगर आप दोस्तों एंटर करेंगे तो आपको बहुत सारे मैकेनिकल के सब ब्रांच देखने को मिलेंगे। जैसे कि कुछ लोग कहेंगे कि भाई मैकेनिकल में आप प्रोडक्शन ले लो। ठीक है, मैं सारी बातें यहाँ पे लिख दे रहा हूँ ऑलरेडी ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए। कई लोग कहेंगे कि सर ऑटोमोबाइल का सेक्टर आपका बेस्ट है। कई लोग कहेंगे कि मैकेनिकल में मेंटेनेंस का आप लोगों का सेक्टर बेस्ट है। कई लोग कहेंगे कि कैड का सेक्टर बेस्ट है। तो ऑटोमोबाइल वाले तो प्राइवेट सेक्टर की तरफ चले जाते हैं, maintenance maximum private sector, CAD maximum private sector. तो अगर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा कर रहे हैं दोस्तों, तो आप ट्राई कीजिएगा कि गवर्नमेंट जॉब के सेक्टर की तरफ आप जाना चाहते हैं तो मैकेनिकल में 100% आप लोगों को प्रोडक्शन ही लेना चाहिए। मैकेनिकल प्रोडक्शन एक ब्रांच है, या फिर डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग आपका होगा तो वो ले लीजिएगा, या diploma in mechanical engineering production department होगा वो ले लीजिएगा। अगर यूपी की बात करें तो काफ़ी सारे कॉलेजों में ऑटोमोबाइल का ब्रांच चल रहा है, कई में कैड चल रहा है, कई में मेंटेनेंस चल रहा है, अब बहुत सारे जगहों पे प्रोडक्शन चल रहा है। बाकी अन्य स्टेट में भी आपके बहुत सारे जगहों पे प्रोडक्शन चलता है। तो दोस्तों अगर आप डिप्लोमा करके गवर्नमेंट जॉब के सेक्टर की तरफ प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आपका टॉप ट्रेड तो यहाँ तीन ही है। ठीक है, civil engineering, electrical engineering and mechanical engineering. Apart from that, मतलब इसके अलावा आप ये बात करेंगे अगर, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आप इलेक्ट्रॉनिक्स ले सकते हैं। वैकेंसी तो कम आती है बट अपॉर्चुनिटी इसमें भी रहती है, ऐसी बात नहीं है। बाकी आप लोग भाई चैनल को अपना प्यार एंड सपोर्ट ज़रूर दिखाइए और वीडियो को एक दूसरे के साथ शेयर ज़रूर करिए, ऐसे लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिए जो polytechnic करना चाहते हैं, करियर को लेकर के कंफ्यूज हैं, ताकि अब जो है आपके करियर में सबसे बड़ा साथी polytechnic से रिलेटेड Pandey ji Technical बनने वाला है। वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।